नमस्कार दोस्तों, crime Tak में आपका स्वागत है। कानूनी कहानी के साथ मैं पूनम शर्मा फिर आपके साथ हाजिर हूँ। कैमरे के पीछे मेरे साथ हैं परमिंदर शर्मा। कोर्ट से आज कौन-कौन सी बड़ी खबरें रही वो तो मैं आपको बताऊंगी ही, साथ ही ये बताऊंगी कि अगर आपके खिलाफ कोई आपका पड़ोसी या जानकार झूठी FIR दर्ज कराता है तो गिरफ्तारी से बचने के लिए आपके पास क्या-क्या कानूनी विकल्प हैं। तो शुरुआत करते हैं कोर्ट से आने वाली खबरों से। टूलकिट मामले में आज एक्टिविस्ट DISHA RAVI को तीन दिन के लिए जेल भेज दिया गया है पटियाला हाउस कोर्ट की तरफ से। आज DISHA RAVI को पाँच दिन की पुलिस कस्टडी के बाद दिल्ली पुलिस ने पेश किया था और दिल्ली पुलिस ने कहा कि DISHA RAVI बहुत कुछ अभी नहीं बता रही है टूलकिट मामले को लेकर, बल्कि उसने सारा आरोप जो है वो दोनों जो उसके सहयोगी थे शांतनु और निकिता जैकब उन पर डाल दिया है। लिहाजा इन तीनों को एक साथ बिठाकर कन्फ्रंट करना ज़रूरी है और इसीलिए अभी 22 फरवरी को शांतनु को सम्मन किया गया है। लिहाजा पुलिस चाहती है कि आमने-सामने बैठकर इन लोगों से बात की जाए ताकि ये साफ हो सके कि किसका इस मामले में कितना रोल था और टूल किट को लेकर किसकी क्या भूमिका थी। आ, एक दूसरी और पिटिशन थी जो DISHA RAVI की तरफ से दिल्ली HIGH COURT में लगाई गई थी और इसमें DISHA RAVI की तरफ से ये कहा गया था कि उसकी व्हाट्सएप चैट्स को दिल्ली पुलिस ने लीक किया है और साथ ही कुछ चैनल्स ने उसको दिखाया है, तो लिहाजा इस पर बैन लगाया जाना चाहिए और आगे के लिए निर्देश हो कि कोई भी उसकी आपस की जो बातचीत है वो आगे मीडिया में लीक ना की जाए। लेकिन दिल्ली पुलिस ने आज अपना पक्ष कोर्ट में इस मामले में रखा और कहा कि हम हलफनामा दाखिल कर रहे हैं कि हमने निकिता, हमने DISHA RAVI को लेकर कोई भी ऐसी जानकारी मीडिया में लीक नहीं की है जिसका आरोप इस याचिका में DISHA RAVI की तरफ से लगाया गया है। अब हलफनामा तो कोर्ट ने दाखिल किया ही, लेकिन साथ में आ, आ, इस मामले में अब सभी जो पक्षकार हैं उनको कोर्ट ने कहा है कि एक हफ्ते के भीतर वो अपना जवाब दाखिल करें और साथ ही उसके बाद रिजॉइंडर जो है वो DISHA RAVI को दाखिल करना होगा। इसमें अब अगली जो सुनवाई है वो 17 मार्च को होगी। लेकिन आज जो सुनवाई हुई थी उस दौरान पुलिस ने भी कई सवाल खुद एक्टिविस्ट DISHA RAVI पर लगाए और कहा कि मुमकिन है कि 3 फरवरी को जब ये व्हाट्सएप चैट्स हुई थी और 13 फरवरी यानी 10 दिन के भीतर जब तक उसकी गिरफ्तारी नहीं हुई थी, मुमकिन है कि उसने भी ये व्हाट्सएप चैट्स किसी थर्ड पार्टी को शेयर किए हों और ये वहाँ से लीक हुए हों। तो पुलिस पर जो आरोप लगाए जा रहे हैं DISHA RAVI की तरफ से, वो पुलिस की इमेज को ख़राब करने के लिए लगाए जा रहे हैं। तो बहरहाल अब इस मामले में 17 अप्रैल को सुनवाई होगी। देखना होगा कि तमाम अलग-अलग जो पक्षकार हैं इस मामले में क्या अपना पक्ष रखते हैं। बहरहाल कोर्ट ने दोनों तरफ से जो पक्ष हैं उनको लेकर संतुलन बनाए रखने की बात कही और कहा कि एक तरफ DISHA RAVI की जो ट्रायल है वो भी प्रभावित नहीं होनी चाहिए और जो भी निष्पक्ष खबरें हैं वो भी मीडिया में दिखाई जानी चाहिए। तो ये तो टूल किट मामले में आज जो पूरा दिन गहमा गहमी वाला रहा पटियाला हाउस कोर्ट में, दिल्ली HIGH COURT में, वो मैंने आपको बताया। अब मैं आपको बताती हूँ कि अगर आपके खिलाफ FIR झूठी दर्ज की जा रही है तो फिर गिरफ्तारी से बचने के लिए आपके पास क्या-क्या रास्ते हैं और कानूनी विकल्प कौन-कौन से आपके पास मौजूद हैं जिसकी वजह से आप गिरफ्तार होने से बच सकते हैं। दरअसल सीआरपीसी की धारा चार सौ बयासी के मुताबिक अगर आपके खिलाफ कोई झूठी FIR किसी भी पुलिस थाने में की गई है तो आप उस राज्य के HIGH COURT में एक अर्जी लगा सकते हैं और उस अर्जी में फिर कोर्ट जो है वो आईओ को बुलाता है और साथ में आप इस अर्जी के माध्यम से ये बताते हैं कि आप इस मामले में निर्दोष हैं। तो जो भी आपके पास सबूत होते हैं, चाहे वो वीडियो हो, फोटो हो या कुछ भी, या कोई गवाही है किसी व्यक्ति की, वो सब आप कोर्ट के सामने पेश करते हैं। और कोर्ट को अगर लगता है कि हाँ आपके खिलाफ ये FIR झूठी दर्ज की गई है, तो फिर उस पूरी जांच पर पुलिस की स्टे HIGH COURT के द्वारा लगा दिया जाता है और इस मामले में फिर आपकी आगे गिरफ्तारी तब तक नहीं होती है जब तक कि इस पूरे मुकदमे में निचली अदालत अपना कोई फैसला नहीं सुना देती है। यानी कुल मिलाकर आपने अक्सर देखा होगा पड़ोसियों के साथ कोई छोटी-मोटी मारपीट की या विवाद की कोई घटना हो जाती है, या पत्नी के साथ तलाक का मामला होता है, या फिर बच्चों की कस्टडी को लेकर चीज़ें होती हैं, तो हमने देखा है कि इस तरह के मामलों में अक्सर पुलिस में झूठी FIR दर्ज कर दी जाती हैं। अब जिस व्यक्ति के खिलाफ ये झूठी FIR दर्ज की जाती है, अगर मान लीजिए वो सरकारी अधिकारी है और उसकी गिरफ्तारी अगर इस मामले में हो सकती है, तो फिर उसके लिए ये एक बहुत ही मानसिक यातना वाला वक्त होता है कि षड्यंत्र करके गलत FIR उसके खिलाफ दाखिल की गई है, तो जिससे वो कुल मिलाकर अपनी व्यक्तिगत ज़िंदगी में भी और अपनी दफ्तर वाली ज़िंदगी में भी परेशान हो सकता है। तो इन तमाम चीज़ों में अगर कोर्ट को लगता है, HIGH COURT में जब सीआरपीसी की धारा चार सौ बयासी के तहत आप FIR के खिलाफ अर्जी लगाते हैं, तो पूरी तरह से आपकी गिरफ्तारी पर स्टे लग जाता है अगर आप कोर्ट को वो सबूत देके कन्विंस कर पाते हैं। दूसरी चीज़ और है इसमें, वो आगे मैं आपको बताती हूँ। अगर मान लीजिए पुलिस ने अपनी CHARGESHEET भी दाखिल कर दी है जो FIR दर्ज हुई है, तो भी आपके पास विकल्प होता है कि आप 227 में एक अर्जी कोर्ट में लगा सकते हैं और उसमें कह सकते हैं कि आपको डिस्चार्ज किया जाए, क्योंकि जो आईओ की तरफ से तमाम चीज़ें जो है केस में लाई गई हैं, पर्याप्त सबूत उसमें नहीं है आपके खिलाफ और जो आरोप आप पर लगाए गए हैं वो प्रूव नहीं हो रहे हैं। तो अगर HIGH COURT को लगता है ऐसा इस पूरे मामले में कि चीज़ें उस हिसाब से नहीं आगे हुई हैं जिस हिसाब से आरोप लगाए गए थे, तो भी आपको इसमें रिलीफ मिल सकता है। एक तीसरी चीज़ और है, अगर आ, CHARGESHEET दाखिल हो गई है और उसके बाद ऐसा लग रहा है कि आ, कुछ चीज़ें आपकी तरफ से भी उसमें और ऐड की जानी थी जो नहीं हुई हैं, तो आप अपनी दोष मुक्ति के लिए फिर एक अर्ज़ी लगा सकते हैं दो सौ बत्तीस में। तो कुल मिलाकर ये तमाम विकल्प जो होते हैं आपके, ये इसलिए होते हैं कि अगर आपके खिलाफ कोई झूठी FIR है तो तुरंत उस पर अगर पुलिस कार्रवाई करके आपको गिरफ्तार करना चाहती है तो फिर आप स्टे ले सकें, आप अपनी गिरफ्तारी से बच सकें और आगे तमाम जो आपके पास सबूत हैं अपने आप को बेगुनाह साबित करने के, वो आप कोर्ट में दे सकें। और कोर्ट अगर इन तमाम दलीलों से, गवाहों से, सबूतों से संतुष्ट होता है तो आईओ जो होता है उस मामले का, उसको केस ख़त्म करने के आदेश HIGH COURT की तरफ से दे दिए जाते हैं। और इस तरह से आप झूठी गिरफ्तारी से न सिर्फ अपने आप को बचा सकते हैं, बल्कि तमाम जो दिक्कतें आती हैं किसी भी व्यक्ति के ख़िलाफ़ अगर झूठी FIR दर्ज होती है तो उनसे भी आप अपने आप को बचा सकते हैं। तो आज की कानूनी कहानी में इतना ही। सोमवार को फिर आपसे मुलाकात होगी, तब तक के लिए नमस्कार।